पाँच महीने में दूसरा चॉपर क्रैश, जांच के आदेश। चीता हेलिकॉप्टर ने अरुणाचल प्रदेश में बॉमडिला से भरी थी उड़ान। नई दिल्लीः इंडियन आर्मी का चीता हेलिकॉप्टर अरुणाचल प्रदेश में गुरुवार को क्रैश हो गया। इसमें आर्मी एविएशन के पायलट लेफ्टिनेंट कर्नल वी. वी. बी. रेड्टी और मेजर जयंत ए की मौत हो गई। आर्मी के मुताबिक हादसे की वजह जानने के लिए कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का आदेश। जानकारी के अनुसार आर्मी एविएशन का चीता हेलिकॉप्टर अरुणाचल प्रदेश में 20 साल से सेना कर रही है। इन्हें बदलने बॉमडिला के पास ऑपरेशनल उड़ान पर था। गुरुवार सुबह करीब नौ बजकर पंद्रह मिनट पर हेलिकॉप्टर की का एयर ट्रैफिक कंट्रोलर ATC से संपर्क टूट गया। हेलिकॉप्टर की तलाश में आर्मी, ITBP और SSB की पांच सर्च पार्टियों को फौरन सर्च के लिए भेजा गया। इसके बाद चीता हेलिकॉप्टर का मलबा बंगलाजाप गांव के पास मिला। बता दें कि पिछले साल अक्टूबर में अरुणाचल प्रदेश के तवांग के पास एक चीता हेलिकॉप्टर क्रैश हुआ था। इसमें एक पायलट की जान गई थी। सेनाओं के पास चीता और चेतक हेलिकॉप्टर हैं, जो काफ़ी पुराने हैं। इंडियन आर्मी, नेवी और एयरफोर्स 20 सालों से हैल बना रहा। जरूरत के एल यू एच एयरक्राफ्ट सेना की जरूरतों को पूरा करने के लिए एच ए एल ने लाइट यूटिलिटी हेलिकॉप्टर LUH बनाने का काम शुरू किया है। सेना की तरफ से बारह एल यू एच के लिए लेटर ऑफ इंटेंट मिला है। आर्मी और एयरफोर्स दोनों को इस तरह के 400 से ज़्यादा हेलिकॉप्टर की जरूरत है। एल यू एच मिलने से आर्मी और एयरफोर्स इन पुराने हेलीकॉप्टर्स को रिप्लेस कर सकेगी। का 226 टी हेलिकॉप्टर पर लटकी है डील। वैसे पहले ये प्लानिंग थी कि पुराने हेलिकॉप्टर को एल यू एच के साथ ही करीब 200 का 226 टी यूटिलिटी हेलिकॉप्टर से रिप्लेस किया जाएगा। का 2267 के लिए रूस से टेक्नोलॉजी ट्रांसफर होनी थी, लेकिन ये डील सालों से पेंडिंग पड़ी है। अब रूस यूक्रेन युद्ध के देखते हुए इस डील के ड्रॉप होने की संभावना है। ऐसे में जितनी संख्या में हेलिकॉप्टर चाहिए वह बनने में काफ़ी वक्त लग जाएगा। दुर्घटनाग्रस्त हुए चीता हेलिकॉप्टर के मलबे के हटाते सेना के जवान यह मांग कर रही है कि पुराने यूटिलिटी हेलिकॉप्टर को बदला जाए, लेकिन अब तक यह नहीं हो पाया है। आर्मी एविएशन के पास अभी करीब पुराने हैं करीब 130 हेलिकॉप्टर 30 से दुर्गम इलाकों में सेना तक सामान पहुंचाने 190 चीता, चेतक और चीतल हेलिकॉप्टर हैं। इसमें से पाँच पचास साल से भी ज़्यादा पचास साल पुराने हैं। सियाचिन और लेह जैसे और लोगों के एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। पहाड़ी इलाकों में इन्हीं हेलिकॉप्टर के जरिए रेस्क्यू ऑपरेशन भी किया जाता है। आर्मी के अलावा नेवी और एयरफोर्स के पास भी यह हेलिकॉप्टर हैं।